नमस्कार स्वागत है आपका अजीराजस्थान देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ हिमादरी शर्मा वक्त हो चला है स्पेशल रिपोर्ट का बात किसान अंदोलन की पिछले 150 घंटों से किसान अंदोलन जारी है दली के बॉर्डर सील है केंद्र और सरकार के बीच अ देखिए इस रिपोर्ट में किसान आंदोलन को छे दिन हो रहे हैं शंबू बॉडर पर प्रदशन कारी किसान अपनी मांगों को मनवाने के लिए अब भी डटे हुए कई किसान शंबू बॉडर पर ट्रेक्टर लेकर पहुंचे हैं यहां किसानों की संख्या भी बढ़ती जा रही है दिली पूच के लिए निकले किसान आज की बैठक पूरी होने का इंतजार कर रहे हैं साफ है आज की बैठक बेहत एहम है किसान नेताओं और केंद्री मंतरियों के बीच में आज चौथे दौर की बैठक होने जा रही है इससे पहले तीन बैठक हो ही जो की बे नतीजा रही है लेकिन इस बार माना जा रहा है कि बैठक साकरात्मक तरहां से की जाएगी दोनों पक्ष एक दूसरे को समझेंगे और फिर नतीजा आएगा पिछली बार बैठक जो है तीसरे दौर की वो डेड़ बजे रात तक चली लेकिन कोई नतीजा नहीं आया लेकिन इस बार उम्मीद की जा रहे है कि कोई नतीजा आएगा क्योंकि आम जनता भी काफी परिशान है किसान भी छे दिनों से आंदोलन कर र लुद्याना में सेव्ट किसान मोर्चा की बैठक हो रही है लेकिन प्रधान मंत्री नरेंद्रमोद किसानों को साफ संदेश दे रही है कि उन्हें सश्रक्त बनाने के सभी प्रयास किये जा रही है हमारे किसान इतने सदक्त हो जाएंगे कि वो देश के पैसों की बचत कर सके बीते कुछ वर्षों में दलहन तिलहन और स्री अंड के लिए विशेस नीतिया वनाई है जिससे छोटे-छोटे किसानों को मदद हो रही है आपको बता दें कि पहली बैठक आठ परवरी 2024 बे नतीजा रही दूसरी बैठक बारा फरवरी 2024 भी बे नतीजा रही और टीसी पंदाग परवरी 2024 को ही बैठक भी बे नतीजा रही MSP की गरंटी का कनून लेना है, किसानों की कर्ज मुक्ती है, डाक्टर स्वामी नाथन रिपोर्ट है, WTO से भारत का, भारत बाहर आए या कम से कम एगरिकल्चर सेक्टर को उससे बाहर निकला जाए किसान निता राकेश डिकैट हरिद्वार से लेकर गाजीपूर बौर्डर तक प्रदशन का एलान कर रही है, 21 परवरी को जिला मुक्ख्यालें पर ट्रैक्टर के साथ प्रदशन करने का आवान भी किया गया है इसकेम के जो मुत्ते हैं हम उनको उठाते रहेंगे, हमारा 21 तारिक का सभी जिला मुक्ख्यालें पर दर्शन है ट्रैक्टर के साथ भी जाएंगे आसकर का हरियाना, उत्तरपर्देश, जांपिन की सरकार हैं या नहीं भी सरकार हैं, वहाँ पर जाएंगे वैसे यूपी सरकार ने हारात की गंभीटा को समझते हुए, छे महिने के लिए एसमा लागू कर दिया है जाहिर है, इस बैठक पर आम जनता भी नजर रखे हुए हैं, क्योंकि सोमवार का दिन दिल्ली वालों के लिए मुसीबत का नया सप्ता बन सकता है ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इसकी पिछले सप्ता की कुछ तस्वीरे देखी जा सकती है जब आम लोगों को दफ्तर जाने में दिक्कत हो रही थी, बहार से दिल्ली आने जाने वाले लोगों को कई किलोमीटर पैदल चलना पड़ रहा था यही नहीं, एम्बुलेंस को रास्ताना मिलने से मरीजों की जान पर भी बना रही है जबकि अन्नदाता के आंदोलन राजक खत्को गुसनी की तस्वीरें सामने आ चुकी है इस बीच सुरक्षा कारणों से पंजाब के साथ जिलों में 24 फरवरी तक इंटरनेट बंद किया गया है इसमें पट्याला, संग्रूर, पतेहगर, साहिब, बटिंड, मानसा, मोहाली, मुक्तसर के कुछ हिस्सों में इंटरनेट बंद किया गया है इसी तरह हर्याना के भी साथ जिलों में 19 फरवरी राद 12 बज़ित तक के लिए इंटरनेट बंद है जिस सरीके से पिछली बार दिल्ली में अशांती फैली थी, इस बार ऐसा कोई भी गटना करम ना हूँ इसके लिए लगातार जो जवान सुरक्षा में लगे हैं, वो इस चीत को सुनिक्षित कर रहे हैं आज पिर एक बार सरकार और किसानों के बीच में बात होनी है आगे की रणनीती क्या रहने वाली है, इसका कहीं ना कहीं एक जलक कल मुझफवन नगर में हुई महापंचायत में देखने को मिला अब जो शंबू बॉर्डर पे किसान बैठे हैं, वो क्या निर्णे लेते हैं ये आज शाम को सरकार और उनके बीच हुई बातचीत के बाद ही पता लगेगा कहीं हालात हाथ से ना निकलें, इसके लिए सरकार और प्रशासन मुस्तैब हैं लेकिन प्रदशनकारी भी आंदोलन की धार मजबूत करने में जुटे हैं मेरो रिपोर्ट जी मीडिया